अलो प्रेंस वेल्कम बैक टू विट अबाव पार देखिए आज का जो अगला स्टॉक है वो मैं आपके लिए लेकिया हूं बजाज फिनन्स लिमिटिट का एंड बजाज फिनन्स लिमिटिट के अंदर आज जो लोन ग्रोथ वहाँ पर उन्होंने पब्लिश करी है उसके अं लेवल्स के साथ में क्लोज होता भाव भी दिखाई दिया है अब यहां से हमें यह चीज देखनी है कि क्या इस स्टॉक में ऐसा कोई पोटेंशल अपसाइड है फिलाल इस न्यूज के बाद में टेक्निकल स्टॉक्चर कुछ ऐसा इजाज़त देता है यहां पर कोई पोई स्टॉक के अंदर यह बहुत इंपॉर्टेंस रखता है जिस एरिया पर आकर यह अच्छे खासे अप्रेंट के बाद में अच्छा-कासा अप्रेंट भी कैसे देखिए 5200 के लेवल्स हैं यहां पर अगर आप देखें 5200 के लेवल्स से यह स्टॉक अब जाकर अगर डिस्ट स्टॉक ने दिखा दिया है अगर यहां पर कंसॉलिडेट हो रहा है मतलब क्या है कि यहां से जब यह नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ चल रहा था तो सेलर्स का जो कंट्रोल था वो कम था सेलर्स के पास कम पावर थी लेकिन यहां पर आकर पायर सेंट सेलर्स की पावर जो कोशिश करेंगे देखें जब इस स्टॉक में डाउन ट्रेंड आया था यानि की डेकलाइनिंग फेस था उसके बाद में इस पर्टिक्लर एरिया में आप देखिए और यहां तक के एरिया पर अगर आप नज़र डालेंगे तो वॉल्यूम कंसीडरेबली हाई रहे हैं ठीक है यह सर्टिक्डर वहां से बाइंग शुरू हुई और नीचे आया और बाइंग हुई और नीचे आया इस तरीके से वॉल्यूम का जो एक्किमिलेशन था वो यहां पर भड़ा इट मींस कहीं न कहीं यह एट्यूमिलेशन का कहलाया के बाद में फिर आपने देखा कि वॉल् जान होती है advancement stage की, अब ये जो पूरा area था ये तक करीबन तीन महीने के अंदर cover हुआ, यानि कि यहां से अगर आप यहां तक का area लेते हैं, तो तीन महीने के अंदर यह area cover हुआ, in fact उससे भी जादा, तो यह exact वही time होता है जितने time के लिए institutions bare minimum पैसा अपना किसी stock में रखते ह यानि के तीन महीने, छे महीने, या फिर नौ, या फिर बारा महीने, इस टाइप से institution generally use करते हैं, अपने पैसे को rotate करने को लेके, तो एक अच्छे खासे level पर यहां पर पैसा लगाना शुरू किया, down में अच्छा खासा average किया, और फिर एक अच्छी खासी upside के साथ में, काफ to be 100% confirmed, बड़ ये एक stage हो सकती है, distribution की, and distribution एक third stage होती है, किसी भी एक stock की cycle में, ये पहली stage accumulation, दूसरी stage advancement, पीसे stage distribution, जहां पर actually में buyers को exhaust कराया जा रहा है, buyers exhaust हो रहे हैं, क्योंकि इन्होंने इस particular level से यहां तक अच्छा खासा move कराया, अब जो यही institution जिन्होंने यहां पर buying बनाई थी, वो हम यहां पर धीरे-धीरे अपनी quantity से exit ले रहे हैं, वो लोग एक साथ कभी exit नहीं लेते, वो एक साथ कभी buying भी नहीं करते हैं, वो धीरे- stores का हाँ पर जो dealing होती है, तो might be अगर यह distribution stage है, तो फिर इसके बाद में यह support level break होते ही, एक अच्छा खासा fall आपको देखने को मिल जाएगा, तो इसलिए यह चीज़ हमें याद रखनी है, यह stock के अंदर downside बहुत जादा है, यह risky stock है इन levels पर, और जब तक यह sustainable basis पर 7, 6, 4, 5 के ऊपर जगा नहीं बना लेता, यहाँ पर sustain नहीं हो जाता, तब तक इस stock के अंदर यह risk बना रहेगा, तो हमें यह चीज़ याद रखनी है, जो green line मैंने मांक करिए, यह 7,028 के level मांक करके रख लीजिए, in case अगर यह नीचे की तरफ निकलते हैं, तो definitely एक बड़ी गिरा कर देना चाहिए, as a trader's point of view, और अगर यह stock in 7,645 के जो level मैंने अभी आपको बता है, यह break करता है, तब भी आपके पास में जो upside है, वो बहुत जादा unlimited नहीं है, limited ही है, क्योंकि उसके बाद में 8,050 के ऊपर अगला resistance यहाँ पर already created है, तो आपके पास में 7,645 के ऊपर bind करने के मौके मिलेंगे, target होगा 8,050, और अगर आप 7,645 से positions बना रहे हैं इस particular level से, तब आपको जो अपना stop loss है, कहीं इसके नीचे ही रखना है, अगर आप comfortable होते हैं, तो at least 70,450 के आसपास के stop loss के साथ में, इस stock के अदर position बना सकते हैं, तो यह altogether scenario है, बजाज finance का technically जो यहाँ से इस consolidation को पढ़ने के बाद आतावा दिखाई दे रहा है, अब यहाँ पर और के situations है, technical structure अगर आप देखें, तो RSI उतना week नहीं है, छोटा सा एक दिन की अगर गिरावट है, तो उसको हम लोग divergence negative नहीं मानेंगे, altogether अगर आप एक चीज़ देख पा रहे हैं, तो अभी भी इस structure आपके सामने, जो यहाँ पर एक अच्छी खासी buying opportunity भी दिखा रहा है, लेकिन इसके अंदर upside limited है, and downside के अंदर risk जादा है, इसलिए आपको stop loss intact रखके चलना चाहिए, तो इस वीडियो में फिलाल देखिए इतना ही, इसे ठीक पहले Tata Steel की वीडियो डाल चुक हूँ, वो व आज के लिए फिलाल इतना ही मैं मिलूंगा बहुत जल्द आपसे कल एक अलग वीडियो में, till then thank you, bye bye